आज हम बात करेंगे कि आप घर में ही मैनी प्लांट के लिए कम पैसों में और बिना पैसों के ही कैसे फर्टिलाइजर त्यार कर सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं money plant एक असान सा ही बहुत असान पोध है घर में लगाने के लिए कोई भी इससे लगा सकता है यह असानी से ग्रो करता है और इसे जादा धूप की जुरूरत नहीं पड़ती तो आपके हर किसी के घर में यह होता ही है सब असानी से लगाई लेते हैं असे और लगाया भी जा सकत तो आपने फ्री में बिना कोस्ट के किसी भी कोस्ट के आप फर्टिलाइजर त्यार करेंगे तो आपने क्या करना है आप घर में चाय बनाते हैं हम सब पीते हैं चाय घर में तो जो चाय पत्ती बच जाती है जो चाय पत्ती बच जाती है यह देखे जब चाय बनाने के बाद हम चाय च्छान लेते हैं यह चाय पत्ती बच गई आपने इसे क्या करना है आपने इसे पानी में दो लेना है तीन चार बार अच्छे से दो लेना है कि इसमें चीनी मिली हुई है जो शूगर है इसकी वो नि और एक लिटर ौदिए जिस दिन में घर में दो बार बनाई है आपने चाय या तीन बार बनाई जितनी भी बची आप इस टिब्बे में डालते रहें इसे लेकिन सिर्फ एक द्यान रखे कि एधोकर डाले इसमें चीनी ना रहें, अच्छे से तीन-चार बार ढहने का डर यह जी नी जाएग़ी ever दो दिन आतों onze पानी को इस तरह हो जाेगे यह देखे इस तरह से बात्व जाएगा पाइव लोन Prask है का दो दिन के बाद मैंने पहले इसे पर अटादा भिगों के चाइपति गयने इसमें पानी में डाल कर फानी में चाय पत्ती को डाल कर मैंने इसे रखा था तो ये दो दिन बाद इसका ये कलर आया है तो आप ये पोद्ध आपके मनी प्लांट के लिए एक बहुत अच्छा वर्टिलाइजर है प्रोटीन का काम करेगा ये बहुत अच्छे से गरो करेगा आपका मनी प्लांट तो आपने जितने भी आपके घर में पोदे हैं आपने उसको पंदरा दिन में एक बार आपने आदा गिलास अगर जैसे इस गंबले की बात करते हैं तो पंदरा दिन में एक बार आपने ये चा पड़ेगा यह अच्छा ही रहेगा तो बीना कोस्ट के फ्री में आप मनी प्लांट का फर्टिलाइजर त्यार कर सकते हैं इस तरह से तो आप इसे जरूर ट्राइब करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्दी से शेयर करें और अगर आप जल नहीं आपने अभी तक स सब्सक्राइब करें और इसे ट्राइब जरूर करें और मुझे कुमेंट्स में जरूर बताएं कि आपने ट्राइब किया है और आपका क्या रिजल्ट आया है थेंक यू